नमस्कार प्यारे दर्शकों, मैं आपका ज्योतिष मित्र आदित्य द्विवेदी। अगर आप अपनी कुंडली का परामर्श चाहते हैं, अपने प्रश्नों के उत्तर चाहते हैं, समस्याओं का समाधान चाहते हैं, खराब ग्रह दशाओं के उपाय जानना चाहते हैं, कुंडली मिलान करवाना चाहते हैं या किसी शुभ मुहूर्त के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, तो आप हमारे नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं।
इस जन्म कुंडली में द्वितीय भाव में राहु है। द्वितीय भाव का राहु गड़बड़ी पैदा करता है। राहु और केतु अगर द्वितीय भाव में हो तो एक संभावना हमेशा बनी रहती है कि ये धन देते हैं फिर धन छीन लेते हैं। ये संभावना इनके साथ हमेशा लगी रहती है। इस कुंडली में विश्लेषण करते हैं तो आप इनमें पाएंगे कि यह जातक जो है जिसके द्वितीय भाव में राहु है, इस राहु के ऊपर शुक्र की दृष्टि है, शुभ ग्रह का इन्फ्लुएंस आ गया, गुरु की भी दृष्टि है। अभी पीछे एक दो क्लास में ही बताया था कि शुभता बढ़ाने वाले योग कौन कौन से हैं। शुभ ग्रह के साथ होना, शुभ कर्तरी में होना या शुभ ग्रह की दृष्टि में होना। तो राहु का इन जनरल द्वितीय भाव का फल जो है गड़बड़ आता है, लेकिन ये जो दो शुभ ग्रहों की दृष्टि पड़ गई तो इन दृष्टि से राहु में क्या आ गया, बल नहीं आया। देशमुख जी, राहु इससे बलवान नहीं हुआ है, बल्कि हुआ क्या है, शुभ हुआ। ठीक है, अब हुआ क्या, जातक कई मार्गों से धन की प्राप्ति करता है, कई इनकम सोर्स हैं, कई तरीके से धन कमाता है। एक तो अपनी जो हो गई मुख्य पेशा, उसके बाद भी यह जातक जो है कंप्यूटर से जुड़ा काम कर लेता है, अन्य चीजों से जुड़े हुए कामों को करके लाभ कई सोर्स से जनरेट कर रहा है। और इस व्यक्ति राहु ने द्वितीय भाव में राहु है और शुभ ग्रह ये जो गुरु है ये तो द्वितीय भाव का कारक भी है और धन का भी कारक है, दृष्टि डाल रहा है, तो ये और भी तो बेहतर हो गया। और शुक्र जो दृष्टि डाल रहा है ना, ये स्वयं लग्नेश भी है, लग्नेश की दृष्टि है, तो राहु को इसने शुभ बना दिया। व्यक्ति बहुत अच्छा पैसा कमाया, काफी पैसा इन्होंने बनाया जीवन में, ये काफी पैसा बनाए। हुआ क्या, राहु ने अपना असर दिखाया। राहु जो है छीनने का काम करता है और छीनने का काम किया। राहु छीन ना पाता। देखिए, जब भी राहु केतु द्वितीय भाव में होंगे तो ये चीज जरूर ध्यान देना है कि क्या कुंडली में कहीं राजयोग अच्छे बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं।
क्योंकि जो दूसरे अच्छे योग बनेंगे राजी जी ना, राहु अगर छीनेगा तो दूसरे योगों से उसकी भरपाई भी हो जाएगी। अब इस कुंडली में जरा देखते हैं कि लग्नेश अष्टम में गया है, केतु के साथ है, तो यहाँ पर कोई राजयोग नहीं बन रहा, केंद्र त्रिकोण का राजयोग नहीं है। मंगल शत्रु राशि में बैठा है और मंगल जो है कोई कारक ग्रह नहीं है बल्कि मारक है, तो मंगल वैसे भी राजयोग नहीं बनाएगा, लगन का शत्रु भी है। गुरु को देखते हैं तो गुरु के द्वारा विपरीत राजयोग तो बनता हुआ नजर आ रहा है, छठे का स्वामी छठे में, लेकिन शनि की दसवीं दृष्टि आ गई और यह शनि छठवें, आठवें और बारहवें में से किसी भाव का स्वामी नहीं है, तो विपरीत राजयोग भी भंग हो गया। सूर्य और बुध की युति है, बुधादित्य योग है, बुद्धि के बल पे इन्होंने धन तो बना लिया, लेकिन ये सूर्य और बुध की युति राजयोग नहीं बना रही है, क्योंकि सूर्य लाभ भाव का स्वामी है, लाभेश कभी राजयोग में भाग नहीं लेता है। चंद्रमा अकेला है, चंद्रमा के आगे पीछे कोई नहीं है, चंद्रमा पे शनि की दृष्टि भी है, यानी धन को रोके रहने वाले योग बहुत नहीं बन रहे हैं, धन योग राजयोग नहीं है। ये सत्य है कि द्वितीय भाव का राहु या केतु धन प्रदान करेगा, विशेष रूप से जब दो शुभ ग्रहों की दृष्टि में है। विनोद जी कुछ आप कर रहे हैं, डिस्टर्ब हो जाता है। हुआ क्या इन्होंने, अच्छा ये एक चीज और है, द्वितीय भाव का राहु जो है ये धोखेबाजी भी व्यक्ति के साथ करवाता है। द्वितीय भाव का राहु हो चाहे अष्टम भाव का हो, व्यक्ति के जीवन में धोखेबाज लोग आएंगे। द्वितीय भाव किसका है? कुटुंब का। तो कुटुंब की तरफ से भी परेशानियां आने का संकेत है। तो ये अत्यंत धन कमाए, काफी आगे गए। चूंकि राहु जो है माया जाल भी है, तो बातों का माया जाल भी फैलाए और दो शुभ ग्रहों की दृष्टि में रहा, तो ये अपनी वाणी का इन्फ्लुएंस भी लोगों पर काफी अच्छा बनाए। कुछ कुटुंब के लोगों ने, अपने लोगों ने इनके साथ धोखेबाजी भी की। अब चूंकि शुभ ग्रह की दृष्टि में था तो कोई बड़ा धोखेबाजी नहीं हुआ, यही शुभ ग्रह की दृष्टि ना रहती तो बड़े धोखेबाजी भी हो जाते। द्वितीय भाव का राहु कभी नशीले पदार्थों की तरफ ले जाता है, व्यसन की तरफ, तो वो भी यहाँ पर रहा है। हुआ क्या इनके साथ कि ये खूब अच्छा धन बनाए कमाए, एक बार बहुत अच्छी तरक्की करते चले गए। राहु द्वितीय भाव में अपार धन इनको दे दिया, दे देता है। फिर जब किसी खराब ग्रह की दशा आएगी, मारक ग्रह की, लग्न के शत्रु की या क्रूर ग्रह की दशा आएगी, तो राहु जो दिया रहता है उस क्रूर ग्रह की दशा में चीजें चली भी जाती हैं। राहु केतु में ये विशेष रूप से चलता है। तो हुआ क्या, इन्होंने बहुत अधिक धन कमाया और ये ये बहुत अच्छी और बड़ी बड़ी प्रॉपर्टियां खरीदना शुरू किए। कई प्रॉपर्टी खरीदे, संपत्ति क्रय किए, पैसा लगाते गए। और चूंकि चंद्रमा भी अकेला था तो हमको लगता है कि जब इनको सफलता मिली तो उस सफलता जो मिली उस सफलता से ज्यादा बड़े बड़े काम ये कर डाले। बीस करोड़ रुपए कमा लिए ये, बजट बीस करोड़ का था तो ये फास्ट फॉरवर्ड वे में चालीस करोड़ तक का काम करने लगे। इन जनरल कुंडली को छोड़ भी दिया जाए तो ऐसा व्यक्ति मूर्ख व्यक्ति ही कहलाएगा जो अभी बीस करोड़ पाया हो, गरीबी से या अभाव से निकल के अमीर हुआ हो और थोड़ा सा पाया और फिर तुरंत उसका डबल ट्रिपल लोड लेके चलने लगे। तो राहु इनको जब ये डबल ट्रिपल लोड लिए तो समय जब परिवर्तित हुआ, विषम प्रकार विषम परिस्थितियां आई, तो अंत में इनको, चूंकि जब बीस करोड़ है और चालीस का काम करेंगे तो बीस करोड़ कर्जा लेकर के ही तो होगा काम, और कहीं जहां से आपको धन आ रहा है एक बार वो बंद हुआ, दो चार महीने के लिए भी बंद हुआ तो आप लड़खड़ा जाएंगे, क्योंकि लायबिलिटीज बहुत बढ़ा लिए हैं। आमदनी बंद हुई, सारी लायबिलिटीज बढ़ती गई, जितना धन प्रॉपर्टी बनाए थे सब बेच देना पड़ा। बड़े भवन में रहते थे, बेच देना पड़ा, किराए के मकान में चले जाना पड़ा। केमद्रुम दोष का भी असर रहा है। चंद्रमा से केंद्र में मंगल बैठा था तो मंगल जो है कुछ रोकने का प्रयास किया, लेकिन फिर भी केमद्रुम दोष है, मन पे नियंत्रण नहीं रहा, तो इनको सब कुछ बेच देना पड़ा, किराए के मकान में जाना पड़ा। तो यहाँ पर एक सूत्र बनता है, नोट करिएगा, द्वितीय भाव का राहु केतु अपार धन देने की क्षमता रखता है। नंबर सेकंड, द्वितीय भाव के राहु केतु के होने से विश्वासघात होने की संभावना बनी रहती है। ये चाहे आठवें हो चाहे द्वितीय में हो, ऐसा व्यक्ति प्रेम मोहब्बत में भी धोखा पा जाता है, कहीं से भी धोखा होने की संभावना बनी रहती है, धोखा धड़ी होने की संभावना बनी रहेगी। ये एक द्वितीय फल। दूसरा ये हुआ। तीसरा, अपार धन संपत्ति देते हैं, धोखाधड़ी होने का योग रहता है। आगे तीसरा लिखेंगे, अगर कुंडली में राजयोग बने हुए होंगे, यानी दुर्योग प्रभावी ना हो, राजयोग प्रभावी हो अधिक, राजयोग बने हुए होंगे तो द्वितीय का राहु केतु जो अपार धन देता है वह बना रह जाता है, वह जीवन भर बना रहता है। कुछ कुछ बीच बीच में लॉसेज होते रहेंगे। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति एक लाख कमा रहा है महीना, साल के बारह लाख हुए तो पता चलेगा साल भर में लाख पचास हजार वेस्ट हो जाएंगे। तो चूंकि आमदनी अधिक है तो राहु अपना छोटा असर दे करके छोड़ देगा, अगर कुंडली में राजयोग बने हुए हैं तब। लेकिन राजयोग नहीं है तो जब लेने पे आएगा तो सब कुछ ले लेगा। द्वितीय भाव का राहु केतु हो और समय खराब हो तो व्यक्ति अकेला पड़ जाता है जीवन में। द्वितीय भाव में हो चाहे आठवें में, ये दोनों के लिए फलादेश है। द्वितीय या अष्टम में राहु केतु के होने से और भीतर अच्छे योग ना हो तो व्यक्ति जीवन में बुरे समय में अकेला पड़ेगा। अपने लोग ही व्यक्ति को परेशान कर देते हैं। जैसे मेरी कुंडली में भी राहु आठवें है ना, तो हमारे लोग भी हमारे प्रति झूठी बातें बोलते रहते हैं, भड़काते रहते हैं। कुछ ऑफिस के लोगों से ही मैं परेशान रहता हूँ। हम तो सोचते हैं भैया सबकी जीविका आजीविका सब कुछ अच्छे से चले ना। अब द्वितीय से भी तो ज्यादा खराब अष्टम में होता है, तो हमारे खिलाफ भी ऐसे होता रहता और महीने में कुछ ना कुछ वेस्ट जाता रहेगा। उस वेस्ट को रोकने का एक तरीका मैं बना लिया हूँ, काफी अब ठीक है। और चूंकि अन्य अंदर भी राजयोग है, सूर्य उच्च का मंगल उच्च और तमाम सारी चीजें, लेकिन परेशान ये राहु केतु द्वितीय अष्टम में कर देते हैं। अपने लोग ही आपके गोपनीय विरोधी होंगे, पीठ पीछे आपके लोगों को आपके खिलाफ भड़काएंगे। भले आप अच्छा करें, वो जबरदस्ती का कमी निकाल करके दूसरों को दिखा देंगे। तो राहु केतु यहाँ पर अपार धन देते हैं, फिर छीन लेते हैं। कुंडली के भीतर अच्छे योग हों तो अच्छे धन बने रहते हैं, जाता नहीं है।
इस राहु केतु का एक उपाय यह है, अगर द्वितीय अष्टम में हो और धन मिल रहा हो तो अष्टम में तो अपार धन नहीं देगा, अपार धन वाली बात अष्टम के लिए नहीं लागू है, षड्यंत्र वाली बात लागू है, अपार धन वाली बात द्वितीय भाव के लिए लागू है। इसका एक तरीका यह है कि अगर द्वितीय में राहु केतु हैं और धन आ रहा है तो आप अपने कमाई का एक बड़ा हिस्सा, बड़ा हिस्सा मतलब पर्याप्त हिस्सा दूसरों को दे दीजिए। जैसे यहाँ हमारे केतु है, ठीक, अब तक हम जो है तीन लोगों का घर बनवा चुके हैं। वो कुछ शुरू करते हैं तो उसमें हम अपना कंट्रीब्यूशन मैक्सिमम करते रहते हैं, ऐसे मतलब बेस्ट तो वो चला जाएगा। तो इस प्रकार से दान और परोपकार भी हो गया और गया भी। तो द्वितीय भाव में जिसके राहु केतु हो उनसे बोल दीजिए भैया आप धन गंवाए, समय गंवाए, ग्रह गंवाए, उसके बजाय आप स्वयं गंवाना शुरू करो। इससे परोपकार भी हो जाएगा, पुण्य भी बढ़ेगा, आपका नाम भी होगा लोगों की मदद से। कोई घर बनवा रहा है, अब कोई गाड़ी लेने जा रहा है लग्जरी, तो उसमें नहीं सहयोग करना, जरूरतमंद की करना है। किसी बच्चे की स्कूल फीस भर दीजिए, स्कूल में चले जाइए, मैनेजर से पांच हजार रुपए दे दीजिए, कह दीजिए जो सक्षम नहीं है उनमें ये एडजस्ट कर लीजिए। अस्पताल में दे दीजिए, वस्त्र किसी को दे दीजिए। इस प्रकार से जब आप खुद ही चीज करेंगे तो राहु बैठ जाएगा, कम से कम चीटिंग फ्रॉड या गलत जगह जाने से रुक जाएगा। जाना तो है ही। दूसरी कुंडली लीजिए, देखिए जो विषय है वही सिर्फ बोलेंगे राजीव जी, अन्य ग्रहों पे हम नहीं जाएंगे। देख, और एक चीज और, राहु जिस राशि में बैठा है उसका स्वामी बलवान होना भी जरूरी है। द्वितीय भाव में राहु केतु जिस राशि में है, अगर वह ग्रह बलवान हो गया है तो भी जो अपार धन आएगा वो रुक जाएगा। ऐसा नहीं है दशा बदलने पर छिन जाए। अब चूंकि जो द्वितीय भाव में यहाँ पर ग्रह है, अब द्वितीय भाव का स्वामी मंगल, उसे बलवान नहीं कह सकते हैं, शत्रु की राशि में है, राजयोग भी नहीं है। तो इस राहु केतु जिस राशि में है उसी राशि का स्वामी राहु केतु को कंट्रोल करेगा।
तो मंगल बलवान होता तो राहु को कंट्रोल करता। दूसरी कुंडली, डेट ऑफ बर्थ लीजिए, दस सितंबर उन्नीस सौ तिरसठ, दस नौ nineteen sixty three, tenth of September nineteen sixty three, time है तेईस बज के चौबीस मिनट, जन्म स्थान है कानपुर। अभी जो वहां पे बात बता रहा था, यहाँ पर आपको थोड़ा सा उसका अपोजिट मिलेगा, उसका उदाहरण इसमें छिपा हुआ है। राहु द्वितीय भाव में है, किसके घर में है? बुध के, और बुध उच्च का हो गया यहाँ पे। राहु का विस्ताप विस्थापक ग्रह यानी राहु का कंट्रोलर यहाँ पे उच्च का है, जो कि पिछली कुंडली में नहीं था। जातक ने अपना जीवन एक चपरासी के रूप में शुरू किया। एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस या एक मेज से दूसरे मेज तक सिर्फ फाइल पहुंचाने का इनका काम था। काम में कोई प्रेशर नहीं, कुछ नहीं। इस साहब ने फाइल दे दिया, उस साहब को फाइल दे दिए। ऐसे ही जीवन की शुरुआत हुई। काम करते हुए चूंकि चपरासी थे तो वेतन हल्का, तो उस वेतन और कुछ एक्स्ट्रा भी मिल जाता था इनको। जैसे जो छोटे पोस्ट पर होते हैं तो बड़े लोग उनको कुछ ना कुछ दे दिया करते हैं। तो धीरे धीरे इन्होंने अपनी स्थिति थोड़ी सही की, रहने की व्यवस्था बना लिए, थोड़ी पारिवारिक जो परिस्थितियां थी उसको सही किए, घर वगैरह हो गया, खाना पीना पढ़ाई लिखाई बच्चों की ठीक ठाक से जब चलने लगी तो इनको कुछ पैसे बचने लगे। भाई पहले जो आवश्यक लायबिलिटी है वो पूरी होगी तभी तो आप कुछ सोचेंगे। तो इन्होंने कुछ लायबिलिटी जो थी धीरे धीरे पूरा किया, यानी जीवन में उतावलापन और जल्दबाजी नहीं था। उसको पूरा करने के बाद जो कुछ पैसे मिले उससे ये धीरे धीरे कुछ व्यवसाय शुरू कर दिए, पार्ट टाइम नौकरी के साथ साथ, किसी को साथ लेकर के। और भाग्य ने साथ दिया इस राहु ने, और बहुत बड़े व्यवसायी बन गए, करोड़पति हो गए, बहुत बड़े व्यवसाय में स्थापित हो गए और नौकरी को छोड़ दी। तो ये राहु ने कराया, यहाँ पे अपार धन देता है तो दिया। और राहु का विस्थापक ग्रह बुध उच्च का था तो इसका भी असर आ गया। दूसरी चीज, ये जो धन भाव का स्वामी बुध है, इस पे कारक गुरु की दृष्टि भी है।
तो बुध और भी शुभ हो गया। एक तो बलवान है ही, शुभ भी हो गया। दो शुभ ग्रह आमने सामने हो तो अच्छा ही है, ज्यादा अच्छा हो गया। दूसरा, लग्नेश और चतुर्थेश का योग केंद्र त्रिकोण का राजयोग बना है भीतर संभालने के लिए। अभी जो बात बोला पिछले कुंडली में कि राहु देगा लेकिन क्या रुकेगा, ये भीतर राजयोग अच्छे योग मिलने चाहिए, तो मिल गया। सूर्य और शुक्र का केंद्र त्रिकोण राजयोग था, शनि भाग्येश अपनी राशि में था, चंद्रमा उच्च का है, लगन में ही है, इसने भी लग्न को थोड़ा बल दिया है उच्च होने के नाते। छठे भाव में मंगल शत्रुहंता योग, बारहवें का स्वामी होके बैठा है मंगल यहाँ पे, विपरीत राजयोग हो गया। विपरीत राजयोग वाला ग्रह अगर लगन का शत्रु हो तो और भी अच्छा फल देता है, क्योंकि इसका नाम ही विपरीत है। गुरु की बुध पर दृष्टि, तो कुल मिलाकर के धन इन्होंने बनाया, ऊंचे पद पर गए, लेकिन धन इनका छिना नहीं। मुंह का कैंसर इनको हुआ था। द्वितीय भाव का राहु केतु मुंह से जुड़ी हुई परेशानियां देता है। ऐसे लोग कभी कभी गाली गलौच भी कर जाते हैं या तीखा बोलते हैं, तो मुंह का कैंसर इनको इस राहु ने दिया, इलाज हुआ, ठीक हुए। दूसरा, इनके जीवन की जो मुख्य समस्या रही वह दाम्पत्य की रही। विवाह हुआ, एक पुत्र हुआ और जन्म के कुछ दिन बाद ही पुत्र के इनकी पत्नी इनको छोड़ के चली गई। धन खूब है लेकिन कोई इनके करीब नहीं है। पिछली कुंडली में भी यही बात बोला था कि द्वितीय भाव का राहु अपने लोगों से तकलीफें देता है, जीवन में कुछ सूनापन देता है। इनकी पत्नी भाव का स्वामी मंगल छठे में है, ठीक है, ये एक कारण बना। और द्वितीय भाव का राहु चूंकि अपनों से घात, विश्वासघात ये सब भी दिलवाता है, तो यहाँ पर ये योग भी बन गया। शुक्र जो पत्नी का कारक है, ये सूर्य के साथ अस्त भी है, तो इनकी पत्नी इनको छोड़ के गई और वर्तमान में इनके पास ऐसा कोई नहीं है जिसको ये अपनी व्यथा सुनाए। अब भाई नौकर चाकर को थोड़े व्यथा सुनाएंगे। अब यहाँ पे एक चीज और होता है, छोड़ के जाने का एक कारण और रहा।
चंद्रमा जो देख रहा है यहाँ पर इसकी नीच की दृष्टि है, तो पत्नी पे थोड़ा इनको ये शक करते थे या ज्यादा अनुशासन में रखते थे, यह भी कारण रहा सभी कारणों में एक पत्नी के छोड़ के जाने का। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं एक बार नवमांश भी। नवमांश कुंडली तो गड़बड़ नहीं है। नवमांश का लग्नेश अष्टम में बुध गया हुआ है, नवमांश का लग्नेश अष्टम में है, ये थोड़ा गड़बड़ हुआ है। लगन में चंद्रमा शुभ ग्रह बैठा है, जो इंडिकेशन दे रहा कि पत्नी तो स्वभाव से ठीक रही होंगी। शुभ ग्रह नवमांश के लगन में शुभ ग्रह है तो स्वभाव अच्छा बनाएगा। शुक्र यहाँ पे था, इसने थोड़ा बहुत चला दिया, दोष बन रहा है लगन कुंडली से ही ज्यादा। शनि वैसे बारहवें में है नवमांश के, ये गड़बड़ माना जाता है। लगन कुंडली से ही दोष बना हुआ है। सबसे बड़ी बात ये जो छठे में चला गया, नीच की दृष्टि आ गई, और केतु द्वितीय भाव में थोड़ा गड़बड़ होता है, अपनों से तकलीफ दिलाता है। तो ये दो कुंडलियां हुई। तीसरी कुंडली लेते हैं केतु के लिए। डेट ऑफ बर्थ नोट करेंगे, तेरह दिसंबर उन्नीस सौ चौसठ, तेरह बारह नाइनटीन सिक्सटी फोर। समय है तीन बज के इकतालीस A M, three forty one. जन्म स्थान है उड़ीसा कटक। द्वितीय भाव में अभी तक हमने राहु को देखा, अब केतु है। राहु केतु में थोड़ा डिफरेंस है। राहु द्वितीय भाव में स्थित होकर के जो धन देता है, लेने का प्रयास करता है, केतु थोड़ा उससे कम अशुभ होता है। देने के बाद लेना नहीं चाहता, बल्कि ये आपको धन, केतु क्या है, डिटैचमेंट है, धन का मोह बहुत नहीं लगने देता मन में। कुछ लोग राहु अच्छा यहाँ पर कृपण भी बनाएगा, ध्यान रखिएगा, कंजूस। जो मैं बोला अभी आपको कि राहु हो तो किसी की मदद करते रहिए, वही चीज नहीं हो पाता राहु के होने पर। जबकि यहाँ पर केतु के होने से ना आप सौ, दो सौ, पांच सौ, हजार जरूरत पड़ने पर और बड़ा मदद करते रहेंगे। अगर आप जिस स्थिति में है, जैसी स्थिति आपकी आर्थिक है, उस हिसाब से मदद करेंगे। लाख रुपए महीने की आमदनी है तो आप हर महीने दो चार पांच हजार बांट देंगे।
कोई आ गया भैया ये थोड़ा सा गड़बड़ था, चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ का केतु बेवकूफ बनाएगा कि कोई आया और बेवकूफ बना के लाख रुपए लेकर के रोना रोके। गरीब और जरूरतमंद देख करके उसी हिसाब से ही ये मदद कराता है। कोई कहेगा भैया भूख लगी है पैसा दे दो, तो ये राहु ये केतु परखेगा कि भूख ही लगी है कि पैसा मांग के दारू पी लेगा। ये जज करेगा, कहेगा चलो खाना खिला रहे हैं, और अगला व्यक्ति अगर खाना खाने चला गया साथ में तो समझ जाएगा कि भूखा है तो पैसा ही दे के चला आएगा। केतु डिटैचमेंट है, तो केतु के केस में ये दे करके राहु के जितना तेजी से नहीं खींचता है, बस आप पैसा डोनेट करते रहिए। हाँ, केतु टर्मिनेटर है, काटता है, तो द्वितीय भाव में है तो मुख दांत मसूड़े से जुड़ी समस्याएं देगा। उसी प्रकार से पैसा भी काटेगा, यानी आपके पैसे का कुछ अंश काट करके दूसरों को दिलवाएगा, नहीं देंगे तो कोई चीटिंग फ्रॉड ही करके ले जाएगा। इसीलिए राहु केतु के होने से स्वतः ही पैसा डोनेट करते रहना चाहिए। दांत मसूड़े की समस्या देगा। अब इस कुंडली की स्थिति क्या थी, यह जातक सरकारी नौकरी में था, योग कई सारे बने हैं, द्वितीय भाव में सूर्य का होना भी और छठे भाव का बहुत महत्वपूर्ण योग होता है अगर सूर्य या चंद्रमा में से कोई छठे भाव में हो। ये चंद्रमा दसम भाव का स्वामी होकर के ही बैठा है, बैठा है ना दसवें, अगर छठे भाव में आ गया और सूर्य चंद्रमा है वगैरह तब तो और प्रबल। तो ये प्रशासनिक अधिकारी रहे। द्वितीय भाव में केतु सूर्य के साथ संयुक्त भी है, और ये जो केतु जिसकी राशि में बैठा है मंगल के ना, वो बलवान है। कैसे? सूर्य मंगल का राशि परिवर्तन हुआ है और दोनों मित्र हैं। अब बताइए, जब मंगल सूर्य के घर में बैठ गया और सूर्य मंगल के, और इतनी तगड़ी दोस्ती और किसी ग्रह में है ही नहीं, राजा और सेनापति, ये मंगल राजा के घर में कुछ भी गलत नहीं होने देगा। इसी प्रकार से सूर्य सेनापति के घर में, तो विस्थापक ग्रह भी अच्छा हो गया। और इन दोनों भावों का धन योग भी बताया था, याद करिए, लाभेश धनेश का राशि परिवर्तन तो महाधन योग हो जाता है, और ऊपर से गुरु की दृष्टि भी यहाँ पर है द्वितीय के ऊपर और लाभ भाव पर पांचवी दृष्टि है ना, तो योग अच्छे बन गए। इन ये कई सारे पदों पर रहे और बड़े बड़े पदों पर रहे, और आप जानते हैं बड़े बड़े पदों पर बड़े बड़े कमाई के अवसर आते रहते हैं।
तो बड़े बड़े पद पर रहे, बड़े बड़े कमाई के अवसर आए। नीति और अनीति दोनों प्रकार से धन आ जाता है बड़े पदों पर, तो दोनों प्रकार से धन इन्होंने बनाया और काफी अच्छा धन बना लिया। बहुत अच्छी आमदनी रही, आमदनी हमेशा बनी रह गई क्योंकि विस्थापक ग्रह ठीक था और राजयोग भी बने हुए थे। एक तो सूर्य और मंगल का राशि परिवर्तन धन योग, शुक्र का मालव्य योग, शनि पंचम में स्वाग्रही ही है, कारक ग्रह है, बलवान हो गया पंचम भाव। गुरु भी ठीक ही है, केंद्र का गुरु हमने आपको लिखाया भी है, केंद्र का गुरु जो है छोटे छोटे दोषों का समन कर ही देता है कुंडली में, तो ये भी यहाँ पे बना रहा, गुरु की दृष्टि भी यहाँ गई, तो इनका जो धन आया वह गया नहीं। हाँ, केतु है तो बहुत जगह पर हमको लगता है इनको पैसा वैसा भी देना पड़ा होगा, विभाग लेने के लिए, प्रमोशन के लिए, क्योंकि केतु पैसा दिलवाएगा। राहु केतु है तो पैसे बिना काम नहीं चलेगा, जो काम वैसे होना चाहिए था उसके लिए इन्होंने पैसे भी दिए होंगे। एक दिक्कत इनकी भी ये रही कि इनकी पत्नी इनको कई बार छोड़ छोड़ के चली गई और मान मनोबल करने के बाद फिर वापस आती रही, जाती रही। ऐसा बहुत बार इनके जीवन में हुआ, पत्नी चली जाती थी फिर ये बेचारे हाथ पैर जोड़ ओढ़ करके ले आते थे। अब एक विशेष बात केतु के लिए, अगर केतु दूसरे भाव में होता है तो किंचित, किंचित मतलब कभी कभी कुछ ऐसा असर देता है ना कि जातक का अपनी पत्नी के अलावा अन्य स्त्रियों में भी रुचि होता है। द्वितीय का केतु अन्य स्त्रियों की तरफ भी, यह व्यक्ति अपने पत्नी से नफरत, ईर्ष्या या मारपीट नहीं करेगा, लेकिन प्रेमिकाएं जीवन में आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं और उसी के कारण से इनकी पत्नी वापस भाग जाती थी नाराज होकर के। तो जब भाग जाती होंगी तब ये कहते होंगे नहीं अब छोड़ दिए, अब नहीं करेंगे, अब तुम ही मेरी जिंदगी, तुम ही मेरी जान, तो चली आती रही होंगी। तो ऐसा बहुत बार हुआ। दूसरा एक कारण ये भी रहा कि गुरु सप्तम में वक्री होता है तो प्रॉब्लम देता है।
और एक चीज और देखिए, सप्तमेश जो हमारा काम भाव है, सातवां भाव, इसका स्वामी एकादश में है, इच्छा भाव में है, एकादश इच्छा होता है। तो ऐसे में अगर सप्तमेश एकादश में होता है तो भी जो भी भाव का स्वामी एकादश में होता है ना, उस चीज की संख्या जीवन में बढ़ जाती है, सुख बढ़ जाता है। मंगल धनेश था तो धन भी बढ़ा दिया, सप्तम में था तो स्त्री का सुख और काम सुख भी बढ़ाने का काम किया, तो इसलिए भी प्रेमिकाएं आती रहीं। गुरु वक्री था, ये भी डिस्टर्ब किया, लेकिन कोई बहुत विशेष योग दुर्योग नहीं बने, चूंकि शुक्र अच्छा था, स्त्री का कारक, इसलिए पत्नी वापस आती रही। दूसरा, सप्तमेश मंगल पे गुरु की दृष्टि थी, दृष्टि तो शुभ बनाएगी ही, वक्री गुरु का होना ये थोड़ा सा गड़बड़ था, रिसिया रिसिया के ये भाग जाती थी। तो इन्होंने अनुसंधान में इनकी गहरी रुचि भी थी, क्योंकि राहु अष्टम में व्यक्ति को अनुसंधान, गहरी और रहस्यमयी चीजों को भी सिखाने का प्रयास करता है। तो ये लेखक लेखन भी काम करते थे, तो लेखक लोग रिसर्च कर करके चीजों को लिखते हैं ना, किसी चीज पे अनुसंधान करके नोट्स लिखेंगे। वैवाहिक जीवन अंततः चला, धन वगैरह इनका जो बना वह लाइफ टाइम बना रह गया, गड़बड़ नहीं हुआ। नवमांश देखते हैं, लगन ठीक है, लग्नेश अष्टम में गया था तो ये भी कारण रहा होगा नाराज होने का, लेकिन चौथा भाव ठीक था, चौथे भाव में शुभ ग्रह है, चतुर्थेश भी ठीक है, और सात आठ नौ शुभ ग्रह बैठा है चतुर्थ में और शुभ ग्रह की दृष्टि भी है। वैवाहिक सुख अगर थोड़ा लग्न कुंडली से गड़बड़ नजर आ रहा है कि हाँ चलो वक्री गुरु है, केतु यहाँ हो गया, तो कंफर्मेशन के लिए हल्का फुल्का दिख रहा है, तो कंफर्मेशन के लिए आप नवमांश के चौथे भाव को देख लीजिए। चौथे भाव पे शुभ ग्रह का प्रभाव अधिक होने पे जो छोटी मोटी गलतियां दोष हैं वो खत्म हो जाता है, चल जाता है वैवाहिक जीवन। अब ये इसी कुंडली में दोष और अधिक होते, मान लीजिए मंगल यहाँ आ जाता, कुंडली भी मांगलिक हो जाती, यहाँ भी कोई क्रूर ग्रह बैठ जाता, तो अब वापस आने की संभावना कम हो जाती। अगली कुंडली लीजिए। अगली कुंडली है पांच पांच सितंबर उन्नीस सौ तिरसठ, पांच सितंबर उन्नीस सौ तिरसठ, समय है तेईस बज के बीस मिनट, कानपुर उत्तर प्रदेश। पांच सितंबर उन्नीस सौ तिरसठ, तेईस बजकर, समय गड़बड़ हो गया, ये तेईस बज के बीस मिनट नहीं है, ये तो अच्छा अंश बोल दिया, ग्यारह बजकर चौबीस मिनट है।
ग्यारह चौबीस ए एम, ये कुंडली है। केतु दूसरे भाव में है। आप पहले जज कर लीजिए, धन आके रुक जाएगा कि चला जाएगा। धन योग वगैरह राजयोग वगैरह चेक करके बोलिएगा। वृश्चिक लगन की कुंडली है, लग्नेश मंगल कमजोर हुआ है, बारहवें भाव में है, शत्रु राशि में है, लगन कमजोर मान लिया जाएगा। अन्य योग सूर्य और शुक्र की युति है। सूर्य और शुक्र की युति राजयोग नहीं देगी। क्यों? सूर्य तो दसवें हो गया, लेकिन शुक्र जो है केंद्र का तो स्वामी है, लेकिन सूर्य भी केंद्र का ही स्वामी है, तो राजयोग बनता है एक केंद्र एक त्रिकोण का स्वामी हो। दूसरा, शुक्र लगन का मित्र भी नहीं है, तो ये भी राजयोग नहीं है। हाँ, ये एक शुभ योग है, दसम भाव में दो दो ग्रहों का बैठना अच्छा माना जाएगा। लाभ भाव में लाभेश उच्च का है, ये भी अच्छा है, लेकिन ये भी राजयोग नहीं है ना ये है, शुभ योग है। एक शुभ योग बना है गजकेसरी योग, लेकिन इसमें भी क्या हुआ, ये राजयोग में नहीं बदल पाया। गुरु भी त्रिकोण का स्वामी है, चंद्रमा भी त्रिकोण का स्वामी है, यानी सिर्फ लक्ष्मी लक्ष्मी भाव के स्वामी है, नारायण नहीं आए। नारायण तो केंद्र स्थान को बोलते हैं ना, तो नारायण इसमें नहीं आए। तो ये गजकेसरी योग रहा, केंद्र त्रिकोण का राजयोग बनने से रह गया। तृतीय भाव में शनि स्वराशि का है, यानी मेहनती होंगे, पुरुषार्थी होंगे, तो कोई विशेष राजयोग नहीं मिला है। कुछ शुभ योग मिल गए हैं थोड़ा बहुत। केतु जो है इसका विस्थापक गुरु ठीक स्थिति में है। अब इसी के साथ कुछ राजयोग मिल गया होता तो और भी अच्छा हो जाता, लेकिन फिर भी विस्थापक अच्छा है। देखते हैं क्या हुआ इनके साथ कि यह एक शुरुआत में जब जीवन चला, सेटल हुए तो काफी प्रतिष्ठित हुए, उद्योगपति के रूप में काफी प्रतिष्ठित हुए। प्रिंटिंग प्रेस चला, डेयरी का काम चला, ऐसे कई व्यवसाय इन्होंने शुरू किए। चूंकि कुंडली में भीतर राजयोग नहीं है तो केतु ने दिया तो बहुत कुछ, धनी माने भी गए, प्रतिष्ठित भी रहे, लेकिन आर्थिक हालत से ना वो बहुत मजबूती नहीं थी इनके अंदर। जैसे धन आया, करोड़ों का कारोबार किए साल भर में, तो उस करोड़ में इनका प्रॉफिट दस लाख ही रहता था।
काम तो बड़ा था लेकिन उसमें प्रॉफिट, रेवेन्यू बड़ा होता था, प्रॉफिट कम होता था। तो जातक ने धन वगैरह संचय किया, ठीक है, केतु उस स्तर तक ले गया, एक बार अच्छा खासा धन दिया। शुक्र की महादशा आई तो ये जो है काफी डाउन हो गए। शुक्र एक्चुअली लगन का मित्र नहीं था और प्रबल मारक भी हो गया, द्वितीय भाव और सातवें भाव का स्वामी भी है, पूर्ण रूप से अस्त है। अस्त ग्रह को क्या बोलते हैं? विकल। अस्त ग्रह भैया बहुत पीड़ित कर देता है, वो भी अगर शुभ ग्रह अस्त होता है तो ज्यादा दिक्कत देता है। सबसे कम दिक्कत बुध देता है अस्त होने के बावजूद, क्योंकि ये अक्सर सूर्य के आसपास रह के तपा ही रहता है, तो इसको आदत पड़ गई है। शुक्र और गुरु तो अस्त होकर के ज्यादा परेशान करते हैं, तो शुक्र हो गया अस्त। छठ, और ये जो है बारहवें भाव और सातवें भाव का स्वामी रहा। सातवें भाव से व्यापार देखते हैं कि नहीं देखते हैं? पचहत्तर बार बताया हूं। दसम नौकरी, पद प्रतिष्ठा और सातवां व्यापार। सातवां और दसम का कॉम्बिनेशन अच्छा बने तो व्यापार बहुत अच्छा। तो शुक्र सातवें व्यापार भाव का स्वामी रहा ना, अस्त रहा। और ये क्या है, बारहवां क्या होता है, इन्वेस्टमेंट होता है, व्यय होता है, व्यय बढ़ गया। व्यापार का स्वामी अस्त, लगन का शत्रु, किसी राजयोग में नहीं शामिल। तो शुक्र की दशा प्रारंभ हुई जिसमें धन से संबंधित बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। एक चीज और हुआ, चूंकि जब ये धन कमा रहे थे, अच्छा ऊंचाई पर जा रहे थे, तो ईगो इनका बढ़ता चला गया था। मंगल बारहवें भाव में था ना, इसलिए ईगो बढ़ता चला गया। हो सकता है जिसके कारण से कस्टमर डीलिंग बिगड़ गई हो। सौ रुपए हुए कुल प्रिंटिंग के, तो कोई बोला पंचानवे में कर दीजिए, तो साफ जवाब, कराना है सौ में कराओ, पंचानवे में नहीं हो पाएगा। यही बात कोई प्रेम से बोले, भैया घाटा हो जाएगा, नहीं ठीक है चलो निन्यानवे दे दो, अट्ठानवे दे दो। शुरू में ऐसे ही थे, लेकिन बाद में ये मंगल शत्रु राशि का बारहवें का इगोइस्ट इनको बनाया, नहीं हो पाएगा, रहने दीजिए। ऐसी भाषा बोलने के कारण से काम मंदा होता चला गया। एक विशेष नियम केतु का है, काम मंदा हुआ डामाडोल स्थिति में आए। केतु अगर किसी के दूसरे भाव में हो तो ऐसा व्यक्ति पैसे जिस किसी भी व्यक्ति से लेगा उसका पैसा उधार जरूर करेगा।
द्वितीय भाव का केतु धीरे धीरे करके पैसा लौटवा देता है, और द्वितीय भाव का राहु हो तो जिसका पैसा लेगा उसका पैसा खा जाएगा या बर्बाद कर देगा, लौटाने की स्थिति में नहीं रहेगा। लेकिन द्वितीय का केतु कर्जा खाया हुआ पैसा लौटाने का पूरा प्रयास करता है। शुक्र की महादशा के बाद से इनकी हालत टूट गई और सामान्य आदमी मतलब फिर भी उसके बावजूद भी दरिद्रता नहीं आई, ना कुछ बेचना पड़ा, काम बहुत मंदा हो गया, लेकिन आजीविका और अपना जीवन परिवार चलता रहा। चूंकि विस्थापक ग्रह ठीक था, लाभेश लाभ में था, कर्म भाव एक्टिव था, तो पूर्ण रूप से नहीं छिन पाया। आठवें में राहु है तो कुछ धोखाधड़ी भी अपने लोगों से मिला होगा, जो काम करने वाले लोग रहे होंगे उन लोगों ने भी कुछ ना कुछ किया होगा, यहाँ का काम वहां ट्रांसफर किए होंगे। इनके प्रिंटिंग का काम भैया ये, ये बोले सौ रुपए, वो बोला पंचानवे, तो कोई लाई बोला होगा लाओ हम करा देंगे, तो दूसरी जगह काम ले गया, काम वहां गया, सैलरी यहाँ से मिलनी थी, तो उसमें भी गड़बड़ हो जाता है ना। तो ये केतु का फलादेश रहा। राहु और केतु का क्या नोट कर लेंगे कि ये अपार धन देते हैं, अपार धन रुकेगा कि नहीं इसको जज करना मैंने आपको सिखाया अभी।